Welcome back दोस्तों, आप सभी को आपके अपने YouTube channel ABC BHANDARA पर स्वागत है। इस वीडियो में speedy रिवाइज your self का Page no
नवासी देखेंगे।
जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है। तो फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। बृहद रूप से ब्रह्मांड का अध्ययन कहलाता है ब्रह्मांड विज्ञान, ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर। घर्षण एवं परिभ्रमण में लगभग समान समय लेने वाले आकाशीय पिंड है, सही उत्तर इसका हो जाएगा चंद्रमा, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तारा पृथ्वी के सर्वाधिक समीप है? सही उत्तर इसका हो जाएगा सूर्य, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कहलाता है, राइट आंसर इसका हो जाएगा अभिनव तारा, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, हमारे अंतरिक्ष में कितने तारामंडल हैं? सही उत्तर इसका हो जाएगा नवासी, ऑप्शन सी। हमारी आकाशगंगा की आकृति है, राइट आंसर इसका हो जाएगा स्पाइरल, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, हमारी आकाशगंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को समय लगता है, सही उत्तर इसका हो जाएगा पच्चीस करोड़ वर्ष, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, ध्रुव तारे की दिशा किस ओर रहती है? राइट आंसर इसका हो जाएगा उत्तर, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, तारे का रंग सूचक है, तारे का रंग सूचक है उसके ताप का, ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है, वर्तमान आकलन के अनुसार ब्रह्मांड की आयु है, राइट आंसर इसका हो जाएगा तेरह बिलियन वर्ष, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा सौर सेल, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, दुग्ध मेखला मिल्की वे है, एक मंदाकिनी, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, शीघ्रता से घूमने वाले तारे जो उच्च रेडियो तरंगे छोड़ते हैं कहलाते हैं, ये पल्सर कहलाते हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। शनि सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में खाली स्थान लेता है, अठारह दशमलव पाँच वर्ष लगता है इसका, ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। इवनिंग स्टार किस ग्रह को कहते हैं? सही उत्तर इसका हो जाएगा सूर्य वीनस को। पृथ्वी के चारों ओर गैसों के समूह को कहते हैं, राइट आंसर इसका हो जाएगा वायुमंडल, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, यूरेनस सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा में खाली स्थान लेता है, कितना समय लेता है? चौरासी वर्ष, राइट आंसर इसका ए हो जाएगा। सूर्य दक्षिणी गोलार्ध से उत्तरी गोलार्ध की ओर आता कब दिखाई पड़ता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा इक्कीस मार्च को, ऑप्शन बी।
अगला प्रश्न है, उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कब होता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा इक्कीस जून को, ऑप्शन सी। सूर्य ग्रहण कब होता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा अमावस्या के दिन, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, कौन सा ग्रह पृथ्वी के निकटतम है? राइट आंसर इसका हो जाएगा शुक्र, ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है, बुध ग्रह सूर्य का चक्कर कितने समय में पूरा कर लेता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा अट्ठासी दिनों में, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, आकाश में सबसे चमकदार तारा है? प्रोक्सिमा सेंचुरी, सॉरी सीरियस है इसका ऑप्शन डी। पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास विषुवतीय व्यास से कितना छोटा होता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा बयालीस किलोमीटर, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सबसे चमकदार ग्रह है? राइट आंसर इसका हो जाएगा वीनस, ऑप्शन बी। सबसे अधिक तेज कक्षीय गति वाला ग्रह है? राइट आंसर इसका हो जाएगा बृहस्पति, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की उपसौर पेरिहेलियन स्थिति किस महीने में होती है? राइट आंसर इसका हो जाएगा जनवरी, ऑप्शन बी। किस ग्रह पर सूर्य पश्चिम में उगता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा अरुण शुक्र, दोनों पर, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है, जब दिन और रात बराबर होते हैं तब विषुव वर्ष के दो काल होते हैं। राइट आंसर इसका हो जाएगा इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर, option A. Sea of tranquillity शांति का सागर कहाँ पर है? राइट आंसर इसका हो जाएगा सूर्य, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, आंखों से दिखने वाला क्षुद्र ग्रह का नाम है? राइट आंसर इसका हो जाएगा चारवेस्टा, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, सौरमंडल में किस ग्रह का द्रव्यमान एवं घनत्व पृथ्वी के समान है? राइट आंसर इसका हो जाएगा शुक्र, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, राशियों की कुल संख्या है बारह, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, दो ग्रह जिनके पास उपग्रह नहीं है। राइट आंसर इसका हो जाएगा बुध और शुक्र, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह है। राइट आंसर इसका हो जाएगा शुक्र, ऑप्शन बी।
कौन सा ग्रह सौरमंडल का सबसे दूर का ग्रह है? सही उत्तर इसका हो जाएगा नेपच्यून, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, पूर्व से पश्चिम की ओर परिक्रमा करने वाला ग्रह है? सही उत्तर इसका हो जाएगा शुक्र और यूरेनस, ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है, प्रकाश की गति से प्रकाश की गति से जाने पर चंद्रमा पर लगभग कितने समय में पहुंचा जा सकता है? राइट आंसर इसका हो जाएगा एक दशमलव तीन सेकेंड, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, पल्सर होता है एक न्यूट्रॉन तारा, ऑप्शन न्यूट्रॉन तारा। सही उत्तर इसका हो जाएगा सी।